Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की recipe में हमने जिस इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है वो तो बहुत हेल्दी है, पर फिर भी हम लोग खाने में इसका बहुत कम यूज़ करते हैं। यह बच्चों के डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, कॉन्स्टिपेशन को ठीक करता है, बच्चों के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है और मेमोरी फंक्शन को भी इम्प्रूव करता है। इसे खाने में इस्तेमाल करने से आयरन की कमी नहीं होती है, बच्चा एनीमिया या खून की कमी जैसी बीमारी से दूर रहता है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक मीडियम साइज़ का बीटरूट या चुकंदर लिया है। इसको पानी से अच्छे से साफ़ कर लेंगे क्योंकि इसमें काफ़ी सारी मिट्टी लगी होती है जिससे आपकी पूरी डिश ख़राब हो सकती है। अब इसका छिलका निकाल देंगे और इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तीन बादाम लिए हैं जिसको तीन से चार घंटों के लिए भिगो दिया था। पाँच से छः खजूर या डेट्स लिए हैं। अब खजूर में से गुठलियों को निकाल कर अलग कर देंगे। बादाम का भी छिलका निकाल देंगे। एक कुकर को गरम कर लिया है। इसमें एक गिलास के करीब पीने का पानी ऐड करेंगे। अब चुकंदर, बादाम और खजूर को एक स्टील की कटोरी में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको कुकर के बीचों बीच रख देंगे। यहाँ पर स्टील का बर्तन ही यूज़ करना है, किसी और तरह का बर्तन यूज़ नहीं करना है। अब कुकर का ढक्कन लगाकर तीन से चार सीटी आने तक पकाएँगे। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप स्टीमर का भी यूज़ कर सकते हैं। चार सीटी आ चुकी हैं, इसका प्रेशर रिलीज़ कर देंगे और खोल कर देख लेंगे कि चुकंदर या बीट्स अच्छे से पक गए हैं या नहीं। अगर पक गए हैं तो इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालकर ग्राइंड करके पेस्ट बना लें। पैन को गर्म कर लिया है, इसमें एक चम्मच के करीब घी ऐड करेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा इसमें चुकंदर, बादाम और खजूर का पेस्ट ऐड करेंगे। और इसको चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि इसकी रॉ स्मेल ना निकल जाए और इसका सारा मॉइस्चर ख़त्म ना हो जाए। थोड़ी देर बाद इसमें चुटकी भर दालचीनी का पाउडर ऐड करेंगे। मीठे में दालचीनी का पाउडर ऐड करने से बहुत अच्छा टेस्ट और खुशबू आती है। चुटकी भर इलायची का पाउडर ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको चलाते हुए तब तक पकाना है जब तक कि हलवे जैसी कंसिस्टेंसी ना आ जाए।
आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी आ गई है और इसने पैन छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हलवे को एक कटोरी में निकाल लेंगे और इसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, पर ऐड करने का ट्राई करें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये जल्दी हजम हो जाता है। बीटरूट या चुकंदर का हलवा बनके तैयार है। इसे हल्का गर्म ही बच्चे को खिलाएं।
अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।